रायगढ़ में आगामी एक जून से तीन दिवसीय रामायण प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। प्रदेश में पहली बार होने वाले इस राष्ट्रीय रामायण महोत्सव में देश के विभिन्न राज्यों के साथ ही विदेशी राम कथाकार और लीला मंडलियाँ अपनी प्रस्तुतियाँ देंगी। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने इस महोत्सव के बारे में जानकारी देते हुए कहा कि भगवान राम का छत्तीसगढ़ से विशेष संबंध है। श्री राम का ननिहाल यहाँ होने के कारण वे प्रदेशवासियों के बीच भांचा के रूप में पूजनीय हैं, इसीलिए यहाँ रामायण महोत्सव और भी महत्वपूर्ण हो जाता है।
भगवान राम हमारे आराध्य तो हैं ही, हमारे प्रदेश का सौभाग्य है कि वे हमारे भांजे भी हैं। हमारी धरती माता कौशल्या की धरती है। आपको यह सूचित करते हुए मुझे बहुत हर्ष हो रहा है कि रायगढ़ के रामलीला मैदान में एक जून से तीन जून तक हम रामायण महोत्सव का आयोजन कर रहे हैं। छत्तीसगढ़ शासन के संस्कृति विभाग द्वारा आयोजित इस महोत्सव में हमारे प्रदेश के साथ ही देश के अन्य राज्यों के रामायण दल भी हिस्सा लेंगे। रामकथा केवल भारत में ही नहीं, विदेशों में भी बड़े उत्साह से कही जाती है। तो हमारे इस आयोजन में रामायण कहने वाले विदेशी दल भी अपनी प्रस्तुति देंगे।
संस्कृति विभाग के अधिकारियों ने बताया कि रामायण महोत्सव में देश के विभिन्न राज्यों से आने वाले मानस मंडली के कलाकार दोपहर दो बजे से शाम छह बजे तक और विदेशों से आने वाले मानस मंडली के द्वारा रात्रि आठ बजे से रात दस बजे तक प्रस्तुतियाँ दी जाएँगी। इस महोत्सव में अरण्य कांड पर केंद्रित प्रसंगों पर विभिन्न राज्यों से आए मानस दलों के साथ ही विदेशी दलों के द्वारा रामायण की प्रस्तुति की जाएगी। राष्ट्रीय रामायण महोत्सव में सामूहिक हनुमान चालीसा और केलो आरती का आयोजन भी किया जाएगा, जिसमें हजारों की संख्या में दीपदान किए जाएँगे।